हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आपके एग्ज़ाम आने वाले हैं। आज तक आपने जितनी भी वर्कशीट सॉल्व की हैं आज हम उनका REVISION करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, नीचे दिए गए शब्दों में अनुस्वार तथा अनुनासिक लगाइए। फर्स्ट है जैसे कि तय ओद है, तो बच्चों इसमें क्या लगेगा? यहाँ पर अनुस्वार लगाएंगे, तय ओंद तोंद। उसके बाद बच्चों ए आँख है, तो इसमें आ पर चंद्र बिंदु लगाएंगे, आँख। नेक्स्ट है गया आवे, तो बच्चों गए आ पर इस पर कौन सी मात्रा लगाएंगे? अनुनासिक, it means चंद्र बिंदु। नेक्स्ट है आनंद, तो इसमें बच्चों कौन सी मात्रा लगेगी न पर? अनुस्वार। नेक्स्ट है चंदन, तो चंदन जो है इसमें कौन सी लगानी है? अनुस्वार। नेक्स्ट है मुँह, तो मुंह में मैं के ऊपर मात्रा लगेगी अनुनासिक। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर टू, पढ़िए समझिए और खाली स्थान भरिए। बच्चों यहाँ पर शब्द हैं हल्का, ऊंचा, चमकीला, मोटा, लाल, सुंदर, गहरा, भारी। फर्स्ट है सागर सा, तो सागर सा क्या होता है? गहरा, यहाँ पर गहरा लिखेंगे। ढोलक सा, ढोलक होती है मोटी, तो यहाँ पर लिखेंगे ढोलक सा मोटा। चांद सा, चांद सा सुंदर, सूरज सा चमकीला, रक्त सा लाल और गुब्बारे से हल्का। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री, विपरीत अर्थ वाले शब्द बताओ, उन्हें नीचे दिए गए स्थान पर लिखो। तो बच्चों यहाँ पर कठिन है, कठिन का विलोम शब्द है सरल, अमीर का है गरीब, असली, असली का विपरीत अर्थ शब्द है नकली, नया पुराना, गलत सही, सवाल जवाब। अब है क्वेश्चन नंबर फोर, नीचे दिए गए शब्दों को छांटकर नीचे दिए स्थान पर लिखिए। बच्चों यहाँ पर है एक वचन घड़ी, तो घड़ी का बहुवचन क्या होगा? घड़ियाँ। नेक्स्ट है नदी, नदी का बहुवचन क्या होगा? नदियाँ। नेक्स्ट है चिड़िया, चिड़िया का बहुवचन होगा चिड़िया। नेक्स्ट है गुड़िया, गुड़िया का बहुवचन है गुड़िया। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव, रेखांकित शब्द का पर्यायवाची लिख वाक्य को फिर से लिखिए। तो बच्चों यहाँ पर शब्द हैं वृक्ष, दोस्त, बच्चा, चंद्रमा, उपवन। फर्स्ट है बगीचे में सुंदर फूल खिले हैं, तो बच्चों बगीचे के लिए हम क्या लिखेंगे? उपवन। उपवन में सुंदर फूल खिले हैं। राम और श्याम मित्र हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे राम और श्याम दोस्त हैं। नेक्स्ट है आसमान में चांद चमक रहा है, तो बच्चे यहाँ पर लिखेंगे आसमान में चंद्रमा चमक रहा है। नेक्स्ट है मेरे घर में आम का पेड़ है, तो बच्चे यहाँ पर लिखेंगे हम मेरे घर में आम का वृक्ष है। बालक मैदान में खेल रहा है, तो बच्चों यहाँ पर लिखेंगे हम बच्चा मैदान में खेल रहा है।
अब है क्वेश्चन नंबर सिक्स, पढ़िए समझिए और लिखिए। ख्वाजा सरा को किस बात पर अभिमान था? तो बच्चों आंसर है ख्वाजा सरा को अपनी विद्या और बुद्धि पर बहुत अभिमान था। नेक्स्ट है कुछ दरबारी बीरबल से क्यों जलते थे? तो बच्चों आंसर है बीरबल की बुद्धि के आगे बड़े बड़ों की भी नहीं चल पाती थी, इसी कारण कुछ दरबारी बीरबल से जलते थे। नेक्स्ट है दिनेश घर में बैठा क्या पढ़ रहा था? तो बच्चों आंसर है दिनेश घर में बैठा हुआ कोई कहानी पढ़ रहा था। बच्चों ने पैसे इकट्ठे करके क्या बनाया? तो बच्चों आंसर है बच्चों ने पैसे इकट्ठे करके खेलने की सुविधा को ध्यान में रखते हुए एक क्लब बनाया। अब है बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन, धरती तवे की तरह तप रही थी, इसका क्या मतलब है? तो बच्चों आंसर है धरती तवे की तरह तप रही थी, इसका मतलब यह है कि बहुत तेज गर्मी पड़ रही थी जिसके कारण धरती बहुत गर्म हो गई थी। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.